वैसे हम सभी पहले से ही जानते है कि वांडूंग असल में एक तांग उटूंग है जो पान सेन और जीगू की बेटी है आगे सीरीज में सी गौड ब्लाइंड डेट फेस्टिवल नाम से टेक एपिसोड आएगा जसमें वांडूंग युहाओ को अपनी असली पहचान बताए सी गौड ब्लाइंड डेट फेस्टिवल साल में एक देख बार होता है उस दिन के रात को कई स्टेशल इवेंट्स होंगे और उमें से एक है ब्लाइंड डे जिसमें श्रेक अकेडमी के स्टूडेंट्स अपने लवर्स को प्रपोच कर सकते है या किसी के साथ देख पल जा सकते है अग उसी दात को एक स्टेशल गेंड चल रहा था जिसमें श्रेक अकेडमी के मेल और फीमेल स्टूडेंट्स पार्टिसिपेट कर रहे थे सभी फीमेल स्टूडेंट्स ने प्रेडिशनल मास्त के साथ एज जैसी कपरेट पहनी हुई की और कुलिवियूम के चेहरे नहीं देख सकता था और अब मेल स्टूडेंट्स को एक एक करके सब फीमेल स्टूडेंट्स के सापने चाकर खुद को इंट्रोड्यूस करना था और साथ ही अपनी पावर लेबल भी दिखाना था उसके बाद फीमेल स्टूडेंट्स अपनी पसंद के मेल स्टूडेंट को चुन सकती है। फिर एक एक करके सभी मेल स्टुडेंस फीमेल स्टुडेंस के सावने गए और अपमी पाकत दिखा में लगे। कुछ तेर बाद युहाओ की बारी आ गए। लेकिन उसका ध्यान तहीं और था। वो मांडों को भूंट ओहा भा। वो कहता है ये वांडों कहा है। मैं में उसे सुभा से नहीं देखा। वो यहाँ सी गौड फेस्टिवल ने आया अब गी है या महीं। इसके बाद युहाओ फींडेल स्टुडेंट्स के सामने जाकर खुद को इंप्रोड्यूस कर में लबता है। हाला कि फीमेल स्टुडेंट्स अपना चेहरा चिपा रही थी। लेकिन युहाओ उनकी मार्शल सोल की पावर को सेंस करके पहचान लेपा है कि मास्क के पीछे क कौन कौन है। मदल जब युहाओ ने दूसले नंबर पर खड़ी मिस्टीवियस फीमेल स्टुडेंट के बारे में चानमे की कोशिश की तो हो कन्फ्यूज हो कर कहने लड़ा ये फीमेल स्टुडेंट कौन है। इसके पास वांडूं के जैसी सें मार्शल सोल क्यों है। चा नवबर तू वाली लड़की की बाली आ गई। हानकुली सोच लहा था कि गो किसे चुनेगी। फ्रम हीवल मिस्टीरियस लड़की युहाओ की ओर जाती है और उसे चुन लेती है। ये देच्थल युहाओ काफी हैरान लगटा पा है। हिन पकाचरन पा है कि दो और युहाओ को चूच किया वो कोई और नहीं बलकी लिंग लोचन है। इसके बाल तीनो लरकिया युहाओ के पास खड़ी हो जाती है। अब जब पीनो लरकियों ने युहाओ को चुना है तो उन्हें युहाओ के सावने अपनी फिलिंग्स को कम फेस करना होगा। सबसे पहल दिलिंग लोचन कहती है। युहाओ तुग ही हूँ वो जो मुझसे मैच करता है। तुम मुझसे जाबा स्ट्रांग हूँ और मैं हमेशा तुम्हें देख भी आ रही ह। मुझे चूच करो अगर तुम्हें मेरे रहते किसी और को चूच किया तो मैं तुम्हें महीं जिसे देखकर युहाव चोग गया। चोगी मुझे वो लड़की चाहिए ये सब सुनने के बाद रेंट और गिमाजर कहती है। मैं सभी लवना चाहते है। इस ही एटीम मैच होंगे और युहाव को हर एक मैच लवना होगा। युहाव क्या तुमे से एक सेट करते हो। युहाव मैं कहा कि हा मैं एकसेट करता हूँ। तभी बीच में वो मिस्टेरियस लवकी बूलती है। मैं इससे अगली वहीं करती। मुझे नहीं लट पाउं से अलद लव में की जरूरत है। मैं युहाव के साथ टीम अप कर लूँगी। और वे सभी एक ही समय में हमसे बैपन कर सकते है। युहाव ने उस मिस्टेरियस लड़की की आवाज पहले धी तहीं सुली थी। लेकिन उसे याग नहीं आ रहा भा तभी अनाउंसर कहती है कि ये लूज के अगेंस्ट है। तब वो मिस्टेरियस लड़की कहती है आज कब इन वेरे लिए बहुत इंपोर्टेंट है। मैंने इस बिन का लंबे समय से इंथजार किया है। यहाँ मौझूद सीनियर सिस्टर्स मैं आप से एक सवाल पूछना चाहती हूँ। तब आप अपने लवर से मिलने जा रही हूँ और अचामक कोई पीसर रहती आकर रास्ता रूख गे। तो आपको कैसा लड़ेगा। फ्रीज मुझे युहाँ के साथ टीम अप करने दीजिए। मिस्टीरियस लड़की जिबातें सब ही मेल और फीमेल स्टूडेंस के दिल को चुजापी है। वे सब कहने लड़े हम तुम्हे सपोर्ड करते हैं। वही युहाँ सोच रहा हुता है। लुको क्या इस लड़की का मपलब है कि ये मुझे लाइक करती है। फिन वो नलकी युहाँ के बहुत पास आकर उसका हाथ बकर लेती है। जैसे ही उस लड़की ने युहाँ के हाथ को छुआप युहाँ की सोल फोस बाइब्रेट होने लगी। और उस मिस्टीवियस लड़की की सोल फोस के साथ नैच होने लगी। ऐसा सिर्फ तब हुपा है जड़ दो सोन मास्टर्स युजन टेकनिक यूज करने के लेकव वैकिबल होते हैं। और युहाँ को पहले से ही ऐसी फिलिंग लेस वांगडूं के हाव को छुने कराए थी। फिल युहाँ में उस लड़की से कहा चाटूं वांडूं हो। कब वांडूं यानि तांगूटूं में कहा तुम्हें ये जानने ने बहुत समय लड़ा दिया। तुम्हें के डियाट हो। इस पर युहाँ सोचता है। जब हमें एची रूम में एक साथ लहा कर पी थे। तो हम में कभी साथ में नहीं नहाया। वांडूं तब कपड़े बदलता था जब मैं कमले में नहीं होता था। अब सब समझ में आ रहा है। मैं एक बहुत बड़ा एडियाट हूँ। फिल युहाँ में टांगू बूम से कहा, तुम मैं इस एडियाट के लिए इतना कुछ सहा और किया। क्या तुम इस एडियाट को एक चावस दे सकती हो। अजब तुमने इस एडियाट को एक सेप नहीं किया। उसकी आखों से आशू निकलने लगे, फिल उसने युहाँ से इडियाट से कहा, तुम मेरे इडियाट हो। ये कहते हुले उसका पर उजल एक सेख करती है, और थेर वो दूनों एक दूसले का हाग पकड़े हुए शरबाने लगते हैं। वो ये दी डून गए कि वे गेम के दीच में थे, तब ही दाई हुआबन कहता है, युहाँ कव हमारे खिलाफ नहीं जीते हो, ये सब प्रपोजल और क्यार भरी बाते चोड़ो, और पहने हमसे लड़ो, तब युहाँ ने कहा, वान डून हम ये दबैकल जलू जीतेंगे, उसका मैं आज बदला लूँगा, मैं तुम्हें दिखाऊंदा कि अब मैं कितना स्ट्रूम बन गया हूँ, उसने फिर मिन कियान से कहा, बैरियर बनाओ, आज मैं उसके खमड को चूर चूर कर दूदा, इस पर निंग कियाम कहती है, तुम्हें ये बताने की जरूरत नहीं ह मुझे पता है, चाकरवना है, यूहाव ने उस लल्ठी को चुला जिसने अब तक अपना चेहरा भी नहीं दिखाया, मैं जीनियस हूँ जो कुम्हें पसंद कमती है, तुम्हें खुशी कि रासुगोना चाहिए, क्योंकि मैं तुम्हारे जैसे लोग, लाकर राउंड वाले का सपोर्ड कवने को कयाव थी, ये कहते नुए वो गाई हुआवन के चारो और एक प्रोटेक्शन बैरियल बना बेटी है, तबी लिंग लोचन में धी कहा, यूहाव मैं तुम से पहले भी लव चुकी हूँ, और मैं तुम्हाली पावर से इंप्लेस भी हुई ही, लेकिन दुख की बात है कि तुम में हुझे नहीं चुडा, फिर लिंग लोचन अपनी आइस मार्शल सूल का यूज करके उन पर हबला कर में लपी है, साथ ही दाई हुआवन धी वाइट टाइगर फॉर्म में बहुत तेजी से यूहाव पर अटैक कर में जा पा है, उसी सवरे ता स्किल्स का यूज करके मेरे हमनों से बशना जानते हो, अदव तुम एक असली मर्द हो तुम मुझसे आप में सावने लरो, ये सुनकर यूहाव कहता है, हमने पहले भी कई लवाईया नरी है, लेथिम चाप में कभी मुझसे कोई लवाई जीटी भी है, ये कहते हैं वे दाई हुआवन कहने लगा, या तुम मजाक तद हे हो, या कुम हे लटपा है कि वीक लाइट भी मटाइक मुझे हरामें के लिए काफी है, फिर उस लाइट बीन को डिस्ट्रॉय करने के लिए दाई हुआवन देवाई टाइगर शौक वेब से काउंटर अटैक किया, लेथ पाला की युहाव जान चुका भा कि वांडून निकलव की है, मदर उसने अब तक उसका असली चेहरा महीं बेखा था, इसलिए उसने तांगूटूंग से शर्मातेंगवे पूछा, मैं तुम्हारा असली चेहरा बेखना चाहता हूं, क्या वैं देख सकता हूं? इस पर ता असली चेहरा पसंद भी आएगा, क्या हुगा अगर उससे मेरा चेहरा पसंद नहीं आया और उसने मुझे रजेक कर दिया? युहाँ साफ साफ देख पा रहा था कि पानगूटूंग अबला रही है, इस ही उसने उसका हाव पपर लिया और फिल मास्क हाका दिया, जब उसन से देख रहा था, वे अपनी पलब भी नहीं धपका रहे थे, बारी हुआ बिन जो गुस्ते निर्खा, गोभी अचामक शान्त हो गया, और पानगूटूंग को देखें लडा, श्रेक सेवन मिल बज जैसे डेदे शायतो जुसेंजी, ज्यांग मैम और बाकी सब अकेडमी स्टूडेंट्स जो वांगडूंग को पहले से जानके थे, उलहें विश्वास नहीं हो रहा था कि वांगडूंग एक ब्यूटीफुल गॉड़ेस है, वे तांगूटूंग को घूरते रहे, और अभीडी उन्हें, लेकीम नहीं हुपा रहा था कि वांगडूंग सच में क्लव की है, यूहां को पूरा अमड़ से हिल चुका भा, उसे लगा कि ये सब बस सिल्फ एक सपना है, लेटिम जब उसे रिलाइज हुआ कि ये कोई ड्रीन नहीं है, फब उसके मूँ से बस एक सिंटिंग्स निकला, इतने साल में गॉड़ेस के साथ लह लहा भा, पर पैं तब ही यूहां उसे ध्याम से देख कर कहता है, मैं देख सकता हूँ कि तुम काफी अलड़ लग रही हो, तुम में खुद को एक इनम बॉई के लूप में इतनी अच्छी करा चुपाया, ये सुनकर तान उटोंग गुसा होने की टिंग करती है, और कहती है, मुझे माफ करन वैसे भी तुम्हारे पीछे बहुत सारी ललकिया है, तुभे मेरी जरूरप नहीं पड़ेगी, तब यूहां उसका हाथ पकड़ कर कहता है, तु सॉरी मत बोलू, मैं स्टुपिड हूँ, चैकु में पहले ही नहीं कहा तुने तुम्हारा इडियट हूँ, आब अपनी बात से पीछे मत हटना, मेरा बिल पहले ही एक गौडेस ने लिलिया है, और उसकी जढ़ा कुल्योर्ड नहीं ले सकता, इसके अलावा अब वो बौडेस मेरे पास खड़ी है, ये सुनकर पांगुदूं मुस्कुला तर बोली, इडियट में मजाक का वही की, उसके बाद सी गौ और ब्लाइन वेट फेस्टिवल खत्म हो गया, और युहाओ और वांडूम मुस्के इन के विनल बन गये, जहाँ उसे लगाप है, युहाओ से पसंद वहीं करेगा, परसा बुल्टा हुआ और युहाओ में उसे फिप किया, और वेकपल बंडेर, साथ ही ब्लाइन डेड ग कहते है, जह हम युहाओ और उस लड़की को चैलेंज कर सकते हैं, कमनाउन सर गुस्से ने कहती है, तुन लोग क्या पहले मर गये थे, अब चैलेंजिंग टाइंग खत्म हो गया है, और वेस ब्लाइन डेड फेस्टिवल के सबसे डेस्ट का पल है, उनका रिलेशनशिप हम तुन मुझे लोग नहीं सकती हो, और अट का चकर मामू भाया, और अट का चकर बहुत वेकार होता है, ये सुनकर तांडूटोंग यूहाओ से माफी मान में लपती है, मुझे माफ कर माव मैंने अपना जेंडर इसकी रेच छुपाया, क्योंकि तभी यूहाओ बीच में कहता है, मैं समझता हूँ मुझे अस और मीने अप्टल करती, तो हमें एक साथ लहने का जादा मौका नहीं मिलता, और वैसे ली तुन बहुप क्यों बहुर अट्रैक्टिव हो, तुम्हारे लिया केडवी में मेरे साथ लहना हैं इंपॉसिबल होका, और हमारा रिलेशन्शिप आज के जैसा नहीं होता, हम अप इत्मी फ्यूजन टेक्नीक का यूज भी नहीं कर पाते, यह सुनकर प्यानबूतूंग शर्माने लगी और फिर बोली चलो यहां से चनते हैं, और फिर वो आगे निकल करी, कभी यूहां उसके पास चाकर मजाटने बोलने लगा, अब मुझे समझाया कि जब कुम पहली बा एक साब सोए थे, लेकिन फिर भी तुम्हें पता नहीं चला कि मैं एक लड़की हूँ, यूहां सीरियस होकर वापस से कहता है, वांगडूंग चा तुम्हें याद है, जन हमें पहली बार फ्यूजन टेक्नीका आर्जमाई थी, तो हम दोनों फैकान से देहोश हो गये थे, और अगले दिन हमें क्लास के लिए देर हो गई थी, और हमें मिस जाओ बलारा पनिश किया गया था, जहां मिस जाओ में हम पल चलाते हुए कहा था, चैकलं डोनों डेट कर लहे हो या कुद, मुझे डाउट है कि हुमें कभी नहीं सोचा हुबा कि हम कभी एक गूसले को डे यह तुम जा कह रहे हो, यह पॉसिबल नहीं है, हम अपनी शाबी के बाब ही वो सब कर सकते हैं, इस पर युहाओ हसने लड़ा और बुला, हुम क्या सोच लही हो, मैं अपने कमले ने एक साथ कल्कुलेशन कर्मे के बारे में बात कर लहा था, जैसे हम पहले एक साफ्तिया क इससे तांगू तुम शलमा जाती है, और फिल कहती है, मैं आज तुम्हारे साथ कल्कुलेट नहीं करना चाहती ही, जैक वता तुम कुछ कर्मे के फिरात में हो, वापस चाओ और सुजाओ, और मुझे रही जाका सुने दो, युहाओ में कहा, लेकिम बैद तुम से और बात करना चाहता हूँ, इस फ़ल तांगू तुम में कहा, चलो कल बात करते हैं, क्या कुमसी गौड फेस्टिवल के बाद धटे नहीं हो, और आज तुम बहुत सस्की से असलग रहे हो, इस ही अपने आपको कुमसी प्रोपेक्टर में के लिए मैंने अपने कम मेंने लोटने का फैसला चिया है, ये कहेंकर तांगू टून अपने कमले की ओर भाव मिलडी, तबी युहाओ ने उसका पीछा किया, युहाओ को पीछे आप ते देता, वो वुग गई, और घंद पीछे नहुरकल युहाओ को हग किया, युहाओ क्या तुम्हें पका है, मैं बहुत टेंश कि अधर तुम्हें मेरा असली चहरा पसंद नहीं आया, तो क्या होगा, अब सब कुछ ठीक हो गया है, लेकिन हम दोनों को एक दूसले की नई तहचान को एक सेप्ट कमें के लिए और समय चाहिए, यो नहा हम भीरे दीर शुरुआत करें, ये सुनकर युहाओ का चहरा चान ये सच है कि हमारे व्लिष्टे को बदलने के लिए और समय चाहिए, लेकिन वैदर पुग मुझे अभीर ये बाते बता रही हो को क्या तुन मेरे साथ खलकी व्यत्ती की तरह वहार नहीं कर रही हो, इस पर तांगू पुंग ने कहा, तुन हो नहीं एट ठकी, मैं अब जा नहीं हूँ, तभी यूहाओ उसे पीछे से गसकर पकर लेता है, हानवू पुंग ने फिल भी भावने की कोशिश की, मदर यूहाओ में उसे जाने ही महीं दिया, और बोला, तुम्हारी हिम्मत ऐसे हुई मुझ से दूर भाव में की, क्या तुम सच में सोच की हो कि मैं तु नहीं कर लेती हो, आगे से मुझ से दूर भागने के बारे में कभी मत सोचना, हानवू टूंग यूहाओ से अलग नहीं हो पा रही थी, प्योंकि यूहाओ से छोडने का नाव नहीं ले रहा था, इसलिए उसने अपना चहरा को माकल कहा, तुम्हें इंतजार कर माही होगा, महले ही जीवन भर के लिए हो, तुम्हारे पास कोई और नास्ता नहीं है, अब इसके बाद तांवू टूंग यूहाओ को एक पाउच दिटी है, जब यूहाओ में इसके बारे में पूछा तु पांगू टूंग ने कहा कि मुझे भी महीं पका, फर्स्ट अंकल ने मुझे ये दिया खा, उन्होंने कहा दर मुझे कभी कोई ऐसा व्यक्ती मिले जिसके साथ मैं अपना जीवन बिताना चाहू, तो उसे मैं ये पाउच दू, उन्होंने मुझे डिगनी भी नहीं बिया कि इसके नंदर क्या है, फर्स्ट अंकल से तांगू टोंग का मकलब कि ये स्का फॉंग में है और प्यार स्काई सिक्ट को चला रहे है, इसके बाद युहाओ उस पाउच को घ्यान से देखने लटता है, ये एक अजीब पाउच है, सेफ लीडर मुझे ये पाउच क्यों देंगे, इतला कहकर युहाओ ने उस पाउच वो खोलने की कोशिश की, लेकिन त पाउच चीच है, वो टूच जाएगी, एट बाल जब तुभारी मेंटल पावर हाईर लेवल तर पहुँच जाएगी, कब पुविस्ती को पूर पाउगे, इसके माब युहाओ तांगुटों को सके टंगे तर छोड मेटाता है, फिर जब वो पहुच जाती है, तब युह बाद हं कर सकते है, ये कहते हैं हुए तांगुटों अपने कमरे ने भाग गई और दरवाजा बं कर दिया, फिर युहाओ भी अपने कमरे ने जाकन सुगया, रुली रात युहाओ सापने ने तांगुटों को देखता रहा, और उसका नाम पुकावता रहा, अगले दिन तुम महीं, बलकी हेट मास्टर यान थे, वो बोलते है, तुम किसे बुला रहे हो, और तुन अभी भी नीद में क्यो चल रहे हो, चाकन वाद के बाद तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है, कम युहाओ ने कहा, गुड मॉर्णिंग हेट मास्टर गुझे माफतर ना, यान हो, इसके आरे में बहुत पहले से पता खा, कम हेट मास्टर ने कहा, बिलकुन मैं जामता हूँ, सिल्फ मैं ही महीं यहाँ पर किसी गौड पवेलियं मास्टर मुलाव को भी शूज हे पपापर, टी गौड पवेलियं टे हॉल में एक किताब है, जिसमें लेयर मावशल स्प रिट मास्टर्स पर ही अपियर होती है, यही कारल है कि जब बांग दूम में अकेडमी नेयां तब किया था, कब से ही हम जामते थे कि वो एक लगकी थी, यह सब सुनने के बाब यू हाँ पूछता है, फिर आपने मुझे क्यो नहीं बपाया, और यहाँ पर कि मुझे एक ही अकेडमी के रिलेशन्स क्लियर स्काई सिक्ट के साथ अच्छे हैं, इसलिए हम उसे एक्सपोज नहीं करेंगे, अदर हम में तांगोटों को एक्सपोज किया, तो प्लियर स्काई सेक्टर के एनमी तांगोटों को नुकसान पहुचाने की कोशिश क्लवसेट पे हैं, अब जल्दी सी गौण पवेलियन मास्टर और बाकी अल्दस तुमसे बापकर माच राकते हैं, उसके बाद यूहाओ हेड मास्टर यांग के साथ चला गया, धिल जब सी गौड वीडिन खत्म हो गई और हेड मास्टर यांग पवेलियन गेट के पास यूहाओ से बात कर रहे थे तो पांगूटूंग दिवाल के पीछे चखकर यूहाओ को देख रही थी, तब यूहाओ को पता चल जाता है कि कोई चुकल उसे घूर लहा है, हेड मास्टर यांग को पहले ही पता चल गया था कि गो तांगूटूंग है, इस ही अंगूझ ने यूहाओ से कहा, युहाओ ने मुर कर पांगुटूंग को बेखा तो वो देखता ही रह गया। फांगुटूंग में एक सुन्दर ग्रेस पहनी हुए थी। और ऐसा लट्पा है कि वो चाप ही थी कि उसे युहाओ सबसे तहले देखे। युहाओ में कहा पांगुटूंग को आज बहुत सुन्दर लट लट लही हो। मैं बस तुम्हें देखता ही रहना चाहता हूँ। इस पल पांगुटूंग कहती है क्या तुम्हें आज ही इसके वारे में तपै चला। तब युहाओ में कहा बिलकुल नहीं तुम पहले थी लट की थी। इस इस ही मेरी तुम से कुछ भी कहने की हिम्मत नहीं थी। लेकिन आप फवलट है। मैं जब चाहे तुम्हें अपमी दिली की बाब बता सकता हूँ। युहाओ में आपत ब्रेक फास्ट नहीं किया था। इस ही पांगुटूंग ने उसके लिए एक स्पेश पारहभा कि तांडूटूंग में उस ब्लेक फास्ट को बनाने के लिए बहुत मेहनत की है। उसके बाब युहाओ ने खाना शुरू किया और उसे ये इतना पसंद आया कि गो कहने लगा। मैं बहुत खुश हूँ कि मुझे तुभाले जैसी वाइफ मिली। मैं इस से ज़ तो अभी ऐसा कुछ नहीं हुआ है बस ये पार्ग हत्म हुआ है।